बड़ी पुरानी कहवात है कहते हैं जब धर्ती लगे फटने परसाद लगे बटने क्या कुछ हो ऐसा ही हो रहा है चाइना के लोगों को बचाने के लिए अब पाकिस्तान ने एक नया उपाय लगाया है जानेंगे क्या किया है पाकिस्तान ने आखिरकार जिन पिंग ने जिस database में घुज गई हैροोसी सेना एक हज़ार अमेरीकी सैनीक है अब ऐसा लगता है कि अमेरीकी सैनीकों को निकालनी के लिए क्या रूसी सेना को बुलाया गया है अफ्रिका के देश नाइज़र में बाईडेन की कूट नीटी को बहुत बड़ी हार मिली है जियो पॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है जानने को मिलेगा बहुत कुछ आईए जानते हैं इन कवरों को विस्तार से पस्चिम अफरीकी देश नाइजर ने अमेरिका को एक बड़ा जटका देते हुए अपने एयर बेस मे रूसी सेना के परवेस की इजाज़त दे दी है रूस के सैनिकों को जिस एयर बेस में इजाज़त दी गई है वो अमेरिकी सैनिकों के पास रहा है रॉइटर्स की रिपोर्ट के मताबिक रूसी सैनिकर्मियों ने नाइजर में एक एयर बेस में परवेस लिया है ये कदम ना नाइजर के सैने सासन ने हाली में अमेरिका से कहा था कि वो अपने 1000 सैनिकर्मियों को वापस बुलाए। पिछले साल तक था पलड तक विद्रोईयों के खिलाब अमेरिका की लड़ाई में नाइजर का एक परमुक भागीदार मना हुआ था। अमेरिकी अधिकारियों ने बताया है कि रूसी सैनिकर्मी अमेरिकी सैनिकर्मियों के साथ घुल मिले नहीं रहे हैं लेकिन एयर बेस 101 पर एक अलग हैंगर का उपयोग कर रहे हैं ये एयर बेस नाइजर की राजधानी नियामी में डियोरी हमानी इंटरनेशनल एरपोर्ट के पास है अमेरिका और उसके सहयोगियों को बीते कुछ समय में कई अफरीकी देशों से सेना वापस बुलाने के लिए मजबूर होना पड़ा है नाइजर के अलावा अमेरिकी सैनिकों ने हाली में चाड को भी छोड़ दिया है इसी तरीके से माली बुर्किना फासों से लेकर कई जगों पर फ्रांसिसी सेना को भी बाहर कर दिया गया है अमेरिका ने एक सो मिलियन डॉलर से अधिक की लागत से मध्य नाइजर में एयर बेश टू जिरो वन का निर्मान किया था दोहजार अठार से इसका इस्तेमाल ससस्त्र ड्रोन के साथ छेतर में कटर पंथियों को निसाना बनानी के लिए किया जाता रहा है इन गुटों में इस्लामिक स्टेट और अलकाइदा से संबंध नुसरत अलिस्लाम वल मुस्लिमीन सामिल है तकता पलट के बाद अमेरिका ने अपने सेनिकों को एर बेस वन जिरो वन से अगाडेज में एर बेस टू जिरो वन में ट्रांसपर कर दिया बदलते हालात में अमेरिका को चिनता है कि साहिल छेतर में अमेरिकी बलों की उपस्तिती ना रहने से जिहादी गुट अपना ताकत बढ़ाएंगे मार्च के मद्दे में नियामी में नाइजर सेना के साथ एक बैठक में अमेरिकी अधिकारियों ने रूसी सेना के आने और इरान द्वारा नाइजर से यूरेनियम मांगने की रिपोर्टों पर चिंता जाहिर की थी इस बैठक के बाद ही अमेरिकी सैनिकों को देश छोड़ने के लिए कहा गया अमेरिकी सेना की वापसी की निगरानी के लिए एक टू इस्टार अमेरिकी जनरल को नाइजर बेजा गया है रूस काफी तेजी से अफरीका को लुभाने में लगा हुआ है और इसका उसको फाइदा भी हो रहा है उधारन के लिए माली अब रूस के सबसे करीबी अफरीकी सैयोगियों में से एक मन चुका है माली में बिद्रोहियों से लड़ने के लिए रूस का वेगनार ग्रूप वहां तैनात है और इस जीत को अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ी हार मानी जा रही है कुटनीतिक तोर पर अफरीका से अमेरिका और अमेरिका से सम्मंधित देश बाहर होते नजर आ रहे हैं अगर आप तस्वीरों को देखेंगे तो इन तस्वीरों में आपको कई बार रूसी जंडे के साथ नाइजर के लोग देखने को मिलेंगे और ये आपस में काफी अच्छा सम्मंध भी रखते हैं बैठक वगेरा और भी बहुत सारी चीजे यहाँ पर देखने को मिल रही है आला कि अमेरिका के सैनिकों का बाहर होना एक बहुत बड़ी कुठनी तिक हार बताई जारी है पर ऐसा हो रहा है यहाँ पर और ये अमेरिका के लिए एक चिंता का विसा है क्योंकि अफरीका अब पूरी तरीके से हाथ से बाहर होता चला गया अब आखिरकार ऐसा क्यों होता है कि रूस ज्यादा करीबी क्यों बनता जा रहा है तो दोनों के वेभार में एक खासा अंतर है अमेरिका कभी भी किसी भी देश में रहता है तो अपना पन नहीं बना पाता है अमेरिका हमेशा ये दिखलानी की कोशिस करता है कि हम बॉस हैं और आपको हम ट्रेन कर रहे हैं हम आपकी मदद कर रहे हैं तो आपको हमारी मदद को इलिए सुक्र गुजार होना चाहिए रूस के साथ ये चीज नहीं है, रूस वहाँ गुलने मिलने की कोशिस करता है, यही वज़े है कि रूस की यहाँ पर ताकत को बढ़ते हुए देखा जा रहा है, अफरिका के देशों में फ्रांस और अमेरिका दोनों को बहुत बड़ा जटका ये मिला है, खुद लॉयड में निकलना होगा, अमेरिकी सैनिकों को, खेर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, तो वहीं अपना पडोसी पाकिस्तान इंदीनों बहुत घवराया हुआ है, क्यों कि सी जिन पिंग से मिलने जाना चाहते हैं सावाज सरीफ, और सी जिन पिंग ने मिलने से पहले रग है, वो भी मुझे बताना, तो यहां पर पाकिस्तान की सरकार के लिए सबसे वड़ा टेंसन खड़ा हो गया, पाकिस्तान में हर एक दीन, दो दीन बाद कुछ न कुछ हमले, कुछ न कुछ दुरगटना होती रहती है, अगर आपको यकीन नहीं है, तो इस स्क्रीन पर देख सकते हैं, एक लेंड माइन बलास्ट हुआ है, और इस बलास्ट में कहा जा रहा है, एक लोग मारे गए हैं, बीच लोग घायल हुए हैं, कही जगों पर ये भी रिपोर्ट कही जारी ही, कि डबल लेंड माइन बलास्ट हुआ है, इस तरीके की चीजें अब आम हो गई है, ऐ ऐसे में वहाँ पर काम करना बहुत मुस्किलोभरा है खास तोर पर चीनी नागरिकों के लिए विए उसके शोग हुआ उसके बात जापानी नागरिकों के उपर भी हमला हो गया था तब कुछ लोगोंunkा यह भी मानना था किelnो बापानी बातार पर अब अपने लोगों के मारे जाने पर गुस्से में है और बताया जा रहा है कि उसने पाकिस्तान को खूब खरी-खोटी सुनाई है वहीं अब भारत के पडोसी देश ने चीनी नागरीकों की रक्षा के लिए एक नया कदम उठाया मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार खैबर पक्त उनकवा सरकार ने चीनी नागरीकों को बिना बखतरवंद वहन के प्रांत में यात्रा करने का आदेस नहीं दिया है पाकिस्तानी परसासन का असपष्ट तोर पर कहना है किसकी सुरच्छा प्रोटोकोल से कोई समझोता नहीं किया जाएगा हाली में चीनी नागरीकों को भी संभव उपायों को हम अपना रहे हैं इन लोगों को सरकार के निर्देश के नुसार बिना बखतरवंद वहनों के प्रांत में यात्रा नहीं करनी चाहिए आपको बता दे पाकिस्तान सरकार ने ये फैसला 26 मार्च की घटना को देखते हुए लिया है दरसल चीनी इंजि लेके बेसम इलाके में चीनी नागरिकों को निशाना बनाया गया था आत्मगाती हमलावरों ने विसफोट को कई तरह की घटनाओं को देखते हुए ही अब पाकिस्तान की सरकार ने ये निर्दे लिया है दरसल पाकिस्तान की सरकार चाइना को ये दिखलाने की कोसिस कर रह हैं तो आप हमारी बात सुनिए खैर आने वाले समय में पता चलेगा कि क्या होता है यहां पर और कितना चाइना सहमत होता है पाकिस्तान से वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरू बताएं जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई के साथ